सभी का स्वागत है। आप सब जैसा कि देख रहे हैं कि लूसेंट की सामान्य ज्ञान की बुक है, एक बुक यह आती है थ्योरी की और एक आती है लूसेंट की ऑब्जेक्टिव की बुक। मैं आप लोगों को दोनों का पढ़ने का तरीका आज बताऊंगा कि आप लोग को यह बुक कैसे पढ़ा जाता है और कैसे याद किया जाता है, पूरा का पूरा लूसेंट कैसे याद किया जाता है, आज इसी के तरीके में डिस्कस करेंगे। मैं आपको एक चैप्टर पढ़ा कर दिखाऊंगा कि आपको इस बुक को कैसे पढ़ना है और कैसे डिस्कस करना है और कैसे इस बुक को पूरा का पूरा क्लियर करना है, मैं आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा। चलिए मैं शुरू करता हूं। आप लोगों का जो चैप्टर वाइज है, कैसे कैसे कौन कौन चैप्टर है उस बारे में मैं आप लोग को थोड़ा सा बता देता हूं और कैसे कैसे क्लियर करना है मैं आपको ये बताऊंगा और कौन चैप्टर पढ़ाऊंगा सो बता देता हूँ। इतिहास है, प्राचीन इतिहास के चैप्टर हैं, मध्यकालीन इतिहास है, आधुनिक भारत है, इसके कई सारे टॉपिक हैं, विश्व इतिहास के कई सारे टॉपिक हैं इस बुक के अंदर, भूगोल के हैं और फिर भारत के भूगोल के टॉपिक हैं, भारतीय अर्थव्यवस्था है, भारतीय संविधान है और भौतिक विज्ञान के टॉपिक इस बुक के अंतर्गत दिए गए हैं। फिर जो है आप लोगों को रसायन विज्ञान के, जीव विज्ञान के और रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान और फिर विज्ञान एवं औद्योगिकी के टॉपिक दिए गए हैं और विविध है, फिर कंप्यूटर और खेलकूद और के प्रश्न जो है दिए गए हैं। मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि आप लोगों को जो तैयारी जो है करना है इसका, यानी लूसेंट का थ्योरी और लूसेंट का ऑब्जेक्टिव दोनों मिला के करना है, पूरा का पूरा याद करना है। और याद करने के लिए मैं आप लोगों को हड़प्पा सभ्यता, अभी चैप्टर जो है चैप्टर थर्ड हड़प्पा सभ्यता, ये आप लोग को सिंधु सभ्यता जिसको कहते हैं, सिंधु सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता कहते हैं, ये पढ़ाऊंगा। और कैसे पढ़ाऊंगा अभी आप लोग देखेंगे कि इसी तरह याद करना है आपको। आपने थंबनेल पर देखा कि दो फोटो लगी हुई है बुक में, लूसेंट की बुक की, तो दो बुक आपको लेना है, दोनों लूसेंट का एक ऑब्जेक्टिव का बुक है और एक थ्योरी का बुक है। तो थ्योरी के बुक से सबसे पहले पढ़ना स्टार्ट करना है। जैसे हम लोगों ने सिंधु घाटी सभ्यता है पढ़ना स्टार्ट किया, तो हम सबसे पहले एक हाईलाइटर ले लेंगे। हाईलाइटर से हमको जो होता है कुछ चीज़ों को हाईलाइट करना रहता है और उसको दिमाग में याद रखना है। तो नोट्स बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, फालतू के नोट्स जो है मत बनाइए, कॉपी बर्बाद मत कीजिए, टाइम वेस्ट मत कीजिए, बुक में ही हाईलाइट करते जाइए क्वेश्चन को और नोट्स को वहीं पर क्लियर करते जाइए, क्योंकि ये खुद एक जो बुक है या खुद एक नोट्स है। और इसी पर सबको हमको क्या करना है, जो जहाँ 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 कहीं कहीं जो कोई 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 पॉइंट जो है जहाँ पे हाईलाइट नहीं किया हुआ उसको हम हाईलाइट कर देंगे। और आपके याद करने की क्षमता पर है कि आपको कितना बार पढ़ना है। आपको यदि एक चैप्टर है उसको दो बार पढ़ना है कि एक बार पढ़ना है कि तीन बार पढ़ना है। हम मुश्किल से एक से दो बार पढ़ते हैं तो मेरे दिमाग में बैठ जाता है, उसके बाद हम ऑब्जेक्टिव लगाना ऑब्जेक्टिव की बुक से शुरू कर देते हैं। तो चलिए हम लोग पहले थ्योरी को पढ़ते हैं और उसको हाईलाइट करके मैं दिखाता हूँ कि कैसे हाईलाइट किया जाता है और कैसे पढ़ा जाता है। तो रेडियो कार्बन जो है सी चौदह जैसी नवीन विश्लेषण पद्धति के द्वारा सिंधु सभ्यता के सरमान तिथि 2400 ईसा पूर्व से 1700 ईसा पूर्व मानी गई है। कितना से कितना मानी गई है? 2400 ईसा पूर्व से 1700 ईसा पूर्व। तो अब इसको क्या करेंगे हम लोग, हाईलाइट कर लेंगे। सिंधु घाटी सभ्यता की जो है पद्धति वह 2400 ईसा पूर्व से 1700 ईसा पूर्व मानी गई है। अब सिंधु सभ्यता की खोज किसने की? तो राम बहादुर दयाराम सहनी ने। ये पहले से हाईलाइट है, तो राय बहादुर दयाराम सहनी पहले से हाईलाइट है। अब सिंधु सभ्यता को प्रो ऐतिहासिक यानी प्रोटो हिस्टोरिक अथवा कांस्य यानी ब्रॉन्ज युग में रखा जा सकता है। तो सिंधु सभ्यता को किसमें किसमें रखा जा सकता है? कांस्य युग में और ब्रॉन्ज युग में, कांस्य युग में जो है रखा जा सकता है। इसको हम लोग प्रो को ऐतिहासिक भी कहते हैं। इस सभ्यता का मुख्य निवासी द्रविड़ एवं भूमध्य सागरीय थे। कहाँ के थे? द्रविड़ और भूमध्य सागरीय इस सभ्यता के मुख्य निवासी थे। तो दिमाग में इस तरह से आपको जो भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है तो वो भी हाईलाइट कर सकते हैं, या कुछ कुछ जितना इंपॉर्टेंट लग रहा है सबको हाईलाइट कर सकते हैं, तो आप पे डिपेंड करता है। चलिए हम लोग अगला देखते हैं। तो उसके बाद है सिंधु सभ्यता के सर्वाधिक पश्चिमी पुरास्थल दशक नदी के किनारे स्थित सुतगो सुतकांगेडोर बलूचिस्तान, पूर्वी पुरास्थल हिडन नदी के किनारे अलमगीपुर जिला मेरठ उत्तर प्रदेश सब दिया हुआ है। तो आप लोग को सबको दिमाग में पढ़ते जाना है अच्छे से, ताकि आपको रात में, ज़्यादातर मैं कहूँगा इसको पढ़िएगा तो रात में याद कीजिएगा। पर डे दो चैप्टर याद कीजिएगा तो तीन महीने में कंप्लीट हो जाएगा। पर डे एक एक चैप्टर क्लियर कीजिएगा तो छः महीने लगेंगे आपको। पर डे दो चैप्टर याद कीजिएगा तो तीन महीने में लगभग तो आपका कंप्लीट हो जाएगा। सिंधु सभ्यता के सर्वाधिक पश्चिमी पुरास्थल दासक नदी के किनारे स्थित सुतकांग गेडर बलूचिस्तान, पूर्वी पुरास्थल हिडन नदी के किनारे अलमगीपुर जिला मेरठ उत्तर प्रदेश, और ये जो बलूचिस्तान है सुतकांगेडोर, तो आपको दिमाग में याद रखना है। तो उत्तरी पुरास्थल चिनाव नदी के तट पर अखनूर के निकट गांव, अखनूर के निकट मादा जम्मू कश्मीर। मादा कहाँ है? जम्मू कश्मीर में। तथा दक्षिणी पुरास्थल गोदावरी नदी के तट पर दायमाबाद जिला कहाँ है? अहमदाबाद नगर महाराष्ट्र। आप लोग को ये चीज़ को, इसको और इसको और इसको दिमाग में याद रखना है। और बाद बाकी चीज़ हाईलाइट किया हुआ है, जो रेड कलर से हाईलाइट किया हुआ वो खुद हाईलाइट है, उसके बारे में भी पूछा जाता है। सिंधु सभ्यता है सैंधव सभ्यता नगरीय सभ्यता थी। सैंधव सभ्यता से प्राप्त परिपक्व अवस्था वाले स्थलों में केवल छह को ही बड़े नगरों की संज्ञा दी गई है, जैसे मोहनजोदारो, हड़प्पा, गनवाड़ी वाला, धौलवाड़ी या राखीगढ़ या कालीबंगन। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और अगला जो है निकाल के देखते हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति पश्चात हड़प्पा संस्कृति के सर्वाधिक सर्वाधिक स्थल गुजरात में खोजे गए हैं। कहाँ पर खोजे गए हैं सर्वाधिक स्थल? तो गुजरात में खोजे गए हैं। लोथल एवं सुतकोदता सिंधु सभ्यता का बंदरगाह था।
जुते हुए खेत और नक्काशीदारों ईंटों के प्रयोग का साक्ष्य कालीबंगन से प्राप्त हुआ। मोहनजोदाड़ो से प्राप्त स्नानघर संभवतः सैंधव सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत है। सबसे बड़ी इमारत कौन सी है? तो मोहनजोदाड़ो से प्राप्त स्नानघर जो है वह सबसे बड़ी इमारत है। चलिए हम लोग आगे। तो जुते हुए खेत और नक्काश नक्काशीदार ईंटों का प्रयोग का साक्ष्य कहाँ मिला? तो कालीबंगन में मिला। इस बात को भी दिमाग में याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ जो सिंधु काल में विदेशी एवं व्यापार दिए हुए हैं, आयातित वस्तुएं और प्रदेश के नाम दिए हुए। तांबा खेतरी बलूचिस्तान और ओमान से, चांदी अफगानिस्तान ईरान से, सोना कर्नाटक अफगानिस्तान ईरान से, टीन अफगानिस्तान ईरान से, गौमेद सौराष्ट्र से, लाजवर्त मेसोपोटामिया से, सीसा ईरान से हमें प्राप्त हुआ है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये सब सिंधु घाटी सभ्यता में हमें मिला है, जहाँ जहाँ से उस जगह के नाम दिए गए हैं, उस जगह के प्रदेश दिए गए हैं और उस जगह से ये ये वस्तु प्राप्त हुई है। तांबा प्राप्त हुई है खेतरी से, बलूचिस्तान से और ओमान से। चांदी प्राप्त हुआ है अफगानिस्तान से, ईरान से। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। मोहनजोदाड़ो से प्राप्त स्नान बृहत स्नानघर एक प्रमुख स्मारक है। इसे मध्य स्थित स्नानकुंड ग्यारह पॉइंट अट्ठासी मीटर लंबा एवं सात पॉइंट जीरो एक मीटर चौड़ा एवं दो पॉइंट फोर थ्री मीटर जो है गहरा है। अग्निकुंड लोथल एवं कालीबंगन से प्राप्त हुआ। कहाँ से अग्निकुंड कहाँ कहाँ से प्राप्त हुआ? लोथल एवं कालीबंगन से अग्निकुंड प्राप्त हुआ। मोहनजोदाड़ो से प्राप्त एक सील पर तीन मुख वाले देवता, जिसको पशुपतिनाथ कहते हैं, तीन मुख वाले देवता पशुपतिनाथ की मूर्ति मिली और उनके चारों ओर हाथी, गेंडा, चीता एवं भैंस विराजमान है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे क्वेश्चन करते हैं। मोहनजोदाड़ो से नर्तकी की एक कांस्य मूर्ति भी मिली। किसकी? नर्तकी की एक कांस्य मूर्ति भी मिली। हड़प्पा की मोहरों पर सबसे अधिक एक श्रृंगी पशु का अंकन मिलता है। मानके बनाने के कारखाने, मानके बनाने के मनके, मनके बनाने के कारखाने लोथल एवं चुहंदरों में मिले हैं। तो सुन सिंधु सभ्यता की लिपि भाव चित्रात्मक है और यह लिपि दाईं से बाईं ओर लिखी गई है। कहाँ से? दाईं से बाईं ओर लिखी जाती है। जब अभिलेख से एक, अभिलेख से अधिक पंक्ति पंक्तियों का होता है तो पहली पंक्ति दाईं से बाईं और दूसरी से दूसरी जो होती है बाईं से दाईं ओर लिखी जाती है। तो दिमाग में इस बात को याद रखिएगा, जब अभिलेख एक से अधिक पंक्तियों का होता है तो पहली पंक्ति दाईं से बाईं और फिर जो दूसरी होती है वो बाईं से दाईं की ओर लिखी जाती है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। सिंधु सभ्यता के लोगों ने नगरों तथा घरों के विन्यास के लिए किसकी पद्धति अपनाई? तो ग्रिड पद्धति अपनाई। नगर और अपने घर का जो विकास होता है, अपने समाज का, नगर का, घर का जो विकास करना है उसके, तो उसके लिए उन्होंने ग्रिड पद्धति अपनाई।
तो घरों के दरवाजे और खिड़कियों सड़क की ओर ना खुल खुलकर पिछवाड़े की ओर खुलते हैं। केवल लोथल नगर के घरों के दरवाजे मुख्य सड़क की ओर खुलते हैं। बाद बाकी जितने सारे घर के जो दरवाजे थे सिंधु घाटी सभ्यता में वो पीछे की ओर खुलते थे, पर सिर्फ लोथल में जो साक्ष्य प्राप्त हुआ है उसी के अनुसार जो है आगे में दरवाजा सड़क की ओर खुलता था। तो दिमाग में याद रखिएगा, लोथल में, सिर्फ लोथल में सड़क की ओर दरवाजा खुलता था। सिंधु सभ्यता में मुख्य फसल थी गेहूं और जौ। सिंधु सभ्यता की मुख्य फसल गेहूं और जौ थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। सैंधववासी मिठास के लिए शहद का प्रयोग करते थे। किसका प्रयोग करते थे मिठास के लिए? मीठी चीजों के लिए शहद का प्रयोग, शहद का प्रयोग करते थे। मिट्टी से बने हल का साक्ष्य बनमाली से मिला है। रंगपुर एवं लोथल से जो है किस कहाँ से मिला है मिट्टी से बने हल का साक्ष्य? बनमाली से मिला है। कहाँ से? तो बनमाली से किसका? तो हल का साक्ष्य मिला है, मिट्टी से बने हल का। तो रंगपुर एवं लोथल से चावल के दाने मिले हैं। रंगपुर एवं लोथल से क्या मिला है? चावल के दाने मिले हैं। और जिस जिनसे धान की खेती होने का प्रमाण मिलता है। चावल के प्रथम साक्ष्य लोथल से ही प्राप्त हुए। कहाँ से प्राप्त हुआ है चावल का साक्ष्य? लोथल से। तो दिमाग में इस बात को भी थोड़ा याद करना है। जब आप एक बार हाईलाइट कर दीजिएगा और दो बार और पढ़ लीजिएगा और उसके बाद ऑब्जेक्टिव लगा लीजिएगा तो आपको फिर जीवन में कभी भी, जीवन में कभी भी आप उस क्वेश्चन को देखिएगा तो तुरंत टिक होगा आपके दिमाग में। मैं जो आप लोगों को जिस तरीके से अभी पढ़ा रहा हूँ, जिस तरीके से बता रहा हूँ, मैं ये कोशिश करूँगा कि आप लोग भी इसी प्रकार से इम्प्लीमेंट करें। और यदि आप लोग को अच्छा लगेगा तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। यदि आपको इसके अंतर्गत कोई और भी क्वेरी होगी तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, मैं उसका जवाब आपको दूंगा यदि कुछ और भी दिक्कत आप लोग को हो रही है तो। चलिए आगे बढ़ते हैं। सुरकोतदा, कालीबंगन एवं लोथल से सैंधवकालीन घोड़े के अस्थि पंजर मिले हैं। किसका? तो सुरकोतदा, कालीबंगन एवं लोथल से सैंधवकालीन घोड़े का जो अस्थि होता है वो पंजर जो होता है वो मिला कहाँ से? तो घोड़े का जो अस्थि होता है वो कहाँ से मिला? सुरकोतदा से, कालीबंगन से और लोथल से, ये तीन जगह से मिला है। तौल की इकाई संभवतः किसके अनुपात में होती है? तो सोलह के अनुपात में थी। सैंधव सभ्यता के लोग यातायात के लिए दो पहियों एवं चार पहियों वाली बैलगाड़ी या भैंस गाड़ी का उपयोग करते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मेसोपोटामिया के अभिलेखों में वर्णित मेलुहा शब्द का अभिप्राय सिंधु सभ्यता से ही है। संभवतः हड़प्पा संस्कृति का शासन वर्णिक वर्गों के हाथ में था और पिगट ने हड़प्पा एवं मोहनजोदाड़ो को एक विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानी कहा है। तो सिंधु सभ्यता के लोग धरती को उर्वर, उर्वरता देवी मानकर उसकी पूजा किया करते थे। दिमाग में याद रखना है सबको। चलिए आगे बढ़ते हैं।
वृक्ष पूजा एवं शिव पूजा के प्रचलन के साक्ष्य भी सिंधु सभ्यता से मिलते हैं। स्वास्तिक चिन्ह संभवतः हड़प्पा सभ्यता की देन है। स्वास्तिक चिन्ह किसकी देन है? तो संभवतः हड़प्पा सभ्यता की देन है। मैं बहुत कुछ को हाईलाइट नहीं कर रहा हूँ, आपको हाईलाइट करना है क्योंकि मेरे दिमाग में याद है तो मैं क्या हाईलाइट करूँ। तो आपको जो है दिमाग में याद नहीं है, आपको जो जो लगे कि हमको हाईलाइट करने की चीज़ है तो अपने माइंड सेंस से भी उस चीज़ को हाईलाइट करना है। जो चीज़ आपको लगे कि मैं इसे भूल जाऊँगा, ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट लग रहा है, उसको हाईलाइट करना है। और इसका अभ्यास तभी होता है जब आप कुछ पीछे के अभ्यास के क्वेश्चन लगाते हैं तो आपको जीके जीएस का अंदाज़ा लग जाता है कि क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा और आप उस चीज़ तरीका से हाईलाइट करना शुरू कर देते हैं। तो वृक्ष पूजा एवं शिव पूजा का प्रचलन साक्ष्य कहाँ से मिलता है? तो सिंधु सभ्यता से वृक्ष पूजा एवं शिव पूजा का साक्ष्य मिलता है। स्वास्तिक चिन्ह संभवतः हड़प्पा सभ्यता की देन है और इस चिन्ह से इस चिन्ह से सूर्योपासना का अनुमान लगाया जाता है। सिंधु घाटी के नगरों में किसी भी मंदिर के अवशेष नहीं मिले हैं। सिंधु सभ्यता में मातृ देवी की उपासना सर्वाधिक प्रचलित है। किसकी? मातृ देवी की जो उपासना है वो सर्वाधिक प्रचलित है सिंधु सभ्यता में ऐसा था। पशुओं में कुंवर वाला सांड इस सभ्यता के लोगों के लिए विशेष पूजनीय थे। कुंवर वाला जितना सांड होता था उसका विशेष पूजा होता था। स्त्री मृण मूर्तियां, मिट्टी की मूर्तियां अधिक मिलने से ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि सैंधव समाज मातृसत्तात्मक था और सैंधववासी सूती एवं ऊनी वस्त्रों का प्रयोग करते थे। मनोरंजन के लिए सैंधववासी मछली पकड़ना, शिकार करना, पशु पक्षियों को आपस में लड़ाना, चौपड़ और पासा खेलना आदि साधनों का प्रयोग करते थे। सिंधु सभ्यता के लोग काले रंग से डिजाइन किए हुए लाल मिट्टी के बर्तन बनाते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिंधु घाटी के लोग तलवार से परिचित नहीं थे। कालीबंगन एकमात्र हड़प्पाकालीन स्थल है जिसका निचला शहर सामान्य लोगों के रहने हेतु भी किले से घिरा हुआ था। कालीबंगन का अर्थ है काली चूड़ियां। यहाँ से पूर्व हड़प्पा स्तरों के खेत जोते जाने और अग्नि पूजा की प्रथा की प्रमाण मिले हैं। तो पर्दा प्रथा एवं वैश्यावृत्ति सैंधव सभ्यता में प्रचलित थी। किसका? पर्दा प्रथा, पर्दा प्रथा और वैश्यावृत्ति जो है सैंधव सभ्यता में प्रचलित थी। शवों को जलाने एवं गाड़ने यानी दोनों प्रथाएं प्रचलित थी। हड़प्पा में शवों को दफनाने जबकि मोहनजोदारो में मोहनजोदारो में जलाने की प्रथमा प्रथा जो है विद्यमान थी। लोथल एवं कालीबंगा में युग्म समाधियां मिली है, यानी दोनों समाधियां लोथल एवं कालीबंगा में मिली हुई है। सैंधव सभ्यता के विनाश का संभवतः सबसे बड़ा प्रभावी कारण बाढ़ था। बाढ़ के आने से जो है संभवतः, यह बात श्योरिटी नहीं है, संभवतः है कि मानते हैं लोग कि बाढ़ आने की वजह से जो है सैंधव सभ्यता जो होती है, सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता का जो हुआ अंत हुआ। तो आगे में पकी हुई मिट्टी को टेराकोटा कहा जाता है। आग में पकी मिट्टी को क्या कहा जाता है? टेराकोटा कहा जाता है। आपका यहाँ पर जो है सिंधु घाटी सभ्यता का थ्योरी खत्म होता है। आप इसे अब कितनी बार आप लोग जो है इसको याद करते हैं, आप अपने घर पर यदि आपकी याद करने की अच्छी शक्ति है तो आप एक बार या दो बार पढ़िएगा तो आपको याद हो जाएगा, नहीं तो तीन बार, नहीं तो चार बार, तीन से चार बार तक में तो सबको याद हो जाता है। फिर आप क्या कीजिए, ऑब्जेक्टिव लगाइए और मैं आगे बताऊंगा आप लोग को कि ऑब्जेक्टिव कैसे लगाना है। यहाँ पर मैंने नहीं देखा था और क्या कहता है यहाँ पे कुछ ये बच गया है जो कि आप लोग के थ्योरी में है, तो इसे भी मैं बता देता हूँ। तो प्रमुख स्थल दिया हुआ है, नदी दिया है, उत्खननकर्ता के नाम दिए हैं, वर्ष दिया हुआ है, स्थिति दिया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद कर सकते हैं। मैं एक बार पढ़ देता हूँ। हड़प्पा, रावी, दयाराम सहनी उत्खननकर्ता थे इसके, और 1921 वर्ष में इसका जो है उत्खनन खर्च हुआ है। और पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिला में जो है यह खोज शुरू हुई थी 1921 ईस्वी में। मोहनजोदारो सिंधु नदी है, राखलदास बनर्जी, और 1922 ईस्वी में जो है इनका पाकिस्तान के सिंध प्रांत का लड़कना जिला में इनके जो है खोज हुई थी। चुहंदरो सिंधु नदी है, गोपाल मजमूदार 1931 ईस्वी में सिंध प्रांत पाकिस्तान में। कालीबंगन जो है वो घग्गर और बी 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 लाल एवं बी के थापड़ उन्नीस सौ तिरपन में राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में। कोटदजी सिंधु में फजल अहमद जो थे इनके उत्खननकर्ता थे उन्नीस सौ तिरपन में सिंध प्रांत के खैरपुर स्थान में। और फिर आपको रंगपुर जो है वो मादर में रंगनाथ राव उन्नीस सौ तिरपन चौवन में इसका खोज हुआ था गुजरात के काठियावाड़ जिला में। रोपड़ जो है वो सतलज में यज्ञदत्त शर्मा जो थे इनके खोजकर्ता थे और उन्नीस सौ तिरपन से छप्पन में पंजाब के रोपड़ जिले में इनका खोज हुआ था। लोथल जो है भोगवा में हुआ नदी के किनारे और रंगनाथ राव इनके खोजकर्ता थे 1955 से बासठ में और गुजरात के अहमदाबाद जिले में हुआ था। अलमगीपुर हिंडन में हुआ था, यज्ञदत्त शर्मा इसके उनका उत्खननकर्ता थे और उन्नीस सौ अंठावन वर्ष में हुआ था उत्तर प्रदेश के मेरठ जिला में। सुतकांगेडर दशक में दशक नदी के किनारे है और इसके खोजकर्ता ऑरेंज स्टाइल और जॉर्ज डेल्स हैं 1927 और उन्नीस सौ बासठ में पाकिस्तान के मरकन के समुद्र तट के किनारे हुआ खोज। और बनमली रंगोई में है रविंद्र सिंह बिष्ट के, के, के किनारे और उन्नीस सौ चौहत्तर में खोज हुआ था। और आ, हरियाणा का हिसार जिला में है। खोजकर्ता कौन है? रविंद्र सिंह बिष्ट। धौलावीरा जो है यह भी रविंद्र सिंह बिष्ट के द्वारा खोजा गया है 1990 से इक्यानवे में गुजरात के कच्छ जिले में है। कई बार पूछा जा चुका है धौलावीरा जो है कहाँ पर जो है तो गुजरात के कच्छ जिले में। आप लोग को इसको भी पूरा याद करना है, तीन से चार बार पढ़िएगा दिमाग में बैठ जाएगा, फिर ऑब्जेक्टिव लगाइएगा तो याद हो जाएगा। चलिए अब हम सब ऑब्जेक्टिव को स्टार्ट करते हैं।
आप सभी की यह लूसेंट बुक की ऑब्जेक्टिव है जो आप लोग को स्क्रीन पे दिख रहा है और टोटल 77 ऑब्जेक्टिव है। कितने ऑब्जेक्टिव हैं? टोटल 77 ऑब्जेक्टिव है और हड़प्पा सभ्यता से ही टोटल ऑब्जेक्टिव है। आपको इस 77 ऑब्जेक्टिव लगाने से और आप लोग को पूरा का पूरा थ्योरी पढ़ने से पूरा का पूरा जो है हड़प्पा सभ्यता चैप्टर आप लोग का क्लियर हो जाएगा। तो आप एक दिन में दो चैप्टर क्लियर कर सकते हैं और आपको तीन मंथ में पूरी की पूरी बुक क्लियर हो जाती है। यदि रेगुलर पूरा करते हैं, तीन मंथ तक प्रत्येक दिन दो चैप्टर क्लियर करते हैं तो तीन मंथ में आपकी बुक जो है पूरी की पूरी समाप्त हो जाती है। तो आप इसी तरीके से लोग जो हैं लूसेंट को याद करते हैं और यह सबसे बेस्ट तरीका है लूसेंट को याद करने का। और लूसेंट को याद करने के बाद आपको जीके के और जीएस के क्वेश्चन नहीं छूटेंगे किसी भी एग्जाम में। एसएससी, सी एसएससी, रेलवे, इन सभी किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा में जो है आपको जितने भी सारे कुछ क्वेश्चन होते हैं तो आपको नहीं छूटेंगे। लगभग तक क्वेश्चन जो है बन जाते हैं तो जीके और जीएस के यदि आप इसको पूरा का पूरा कवर करते हैं तो। पर अच्छे से कवर करना होगा और आपको रिविजन रिवाइजन इसमें ज़रूरी है। रिवीजन जो है इसमें पूरा का पूरा ज़रूरी है। आप लोग जितना ज़्यादा ज़्यादा रिवीजन कीजिएगा उतना ज़्यादा बेस्ट रहेगा। संडे को फुल रिवीजन कर सकते हैं, पर डे कर करके पर डे दो दो चैप्टर कंप्लीट किए, संडे को एक बार पूरा रिवीजन कर लिए, फिर दो दो चैप्टर कंप्लीट किए, फिर संडे को एक बार पूरा ऑब्जेक्टिव लगा लिए शुरू से अंत तक। तो इस तरह से आपका रिवीजन जो है पूरा होते जाएगा और आप कंप्लीट कर लीजिएगा। फिर विविध भी लगाने बैठ गए वहाँ से तो वहाँ से भी कंप्लीट होगा। चलिए, हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल है। तो हड़प्पा सभ्यता का जो सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल है वो पच्चीस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक है। कितना? पच्चीस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक है। चलिए हम लोग दूसरे क्वेश्चन पर आते हैं, दूसरे क्वेश्चन को करते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? तो सिंधु घाटी जो सभ्यता थी वो जो थी ग्रीक की सभ्यता के समकालीन नहीं थी। तो डी नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ तक विस्तृत थी? तो सिंधु घाटी की जो सभ्यता थी वो विस्तृत थी, मैं आप लोग को बताता हूँ, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान तक जो थी वह क्या कहता है, वह जो थी विस्तृत थी। कहाँ कहाँ? पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान तक जो थी वह पूरा का पूरा विस्तृत थी। सिंधु घाटी सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं? तो सिंधु घाटी सभ्यता में जो घोड़े के अवशेष मिले हैं वो सुरकोटरा में मिले हैं। कहाँ मिले हैं? सुरकोटरा में मिले हैं। सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? तो सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन जो है वो है आप लोग को मैं बताता हूँ गुजरात में। कहाँ है? गुजरात में है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस मुद्रा आ, किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा सेलखड़ी। सेलखड़ी का जो है उपयोग जो है हड़प्पा काल में मुद्रा में किया जाता था। हड़प्पा सभ्यता किस युग की है थी? तो हड़प्पा सभ्यता जो है वो कांस्य युग की सभ्यता है। ए नंबर ऑप्शन, इसको हम लोग ब्रॉन्ज युग भी कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का जो मुख्य व्यवसाय था वो था क्या? तो सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोगों का मुख्य व्यवसाय था वो था व्यापार। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो व्यापार था। हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे, तो हड़प्पा सभ्यता के जो निवासी थे वो थे शहरी निवासी थे हड़प्पा सभ्यता के। सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? तो सिंधु सभ्यता के घर जो बनाए जाते थे वो दोस्तों ईंट से बनाए जाते थे। ए नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। हड़प्पा वासी किस वस्तु के उत्पादन सर्वप्रथम थे? तो हड़प्पा वासी जो थे वो मैं आप लोग को बताता हूँ, हड़प्पा वासी जो थे वो सर्वप्रथम जो उत्पादक थे तो वो मुद्राओं के उत्पादन में सर्वप्रथम थे। सॉरी, हड़प्पा वासी जो थे वो कपास के उत्पादन में सर्वप्रथम थे। सी नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? तो हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता 1921 ईस्वी में दयाराम सहनी होगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। सिंधु सभ्यता का पतनगार बंदरगाह कौन सा था? तो सिंधु सभ्यता का जो पतनगार बंदरगाह था वो आप लोग को हो जाएगा, मैं आप लोग को बताता हूँ इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आप लोग का लोथल। कौन होगा? लोथल इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। सिंधु सभ्यता का पतनगाह यानी बंदरगाह कौन सा था? तो लोथल था। पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया कि सिंधु घाटी के लोग माप तौल से परिचित थे। यह खोज कहाँ पर हुई थी? तो यह खोज जो हुई थी, यह खोज हुई थी, मैं आप लोग को बताता हूँ यह खोज कहाँ हुई थी? यह हुई थी लोथल में। कहाँ हुई थी यह खोज? लोथल में हुई थी। हड़प्पाकालीन समाज किन वर्गों में विभक्त था? तो हड़प्पाकालीन समाज जो था वो चार वर्गों में विभक्त था। और वो कौन कौन से वर्ग थे मैं आप लोग को भी बता देता हूँ। वो कौन कौन से वर्ग थे? विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक वर्ग थे। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या था? सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम जो है हड़प्पा सभ्यता है। निम्न में से कौन से लक्षण सभ्यता के लोगों का सही चित्रण करते हैं? तो उनके विशाल विशाल महल और मंदिर थे, वे देवी और देवताओं की पूजा करते थे, युद्ध में घोड़ों द्वारा खींचे जाने वाले रथों का प्रयोग करते थे। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा, मैं आप लोग को बता देता हूँ, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आप लोग को वे देवी और देवताओं की पूजा करते थे। दो नंबर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, उसी का प्रमाण मिला है। तो हड़प्पा सभ्यता जो है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी? तो हड़प्पा सभ्यता की खोज जो है वो 1921 में हुई थी। तो डी नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सी उक्ति सही है? तो हड़प्पा सभ्यता के बारे में जो है कौन सी युक्ति सही है? तो उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया। तो उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया, वो जो है यह युक्ति जो है सही है। सी नंबर ऑप्शन की यह जो युक्ति है यह सही है।
हड़प्पा के लोग की सामाजिक पद्धति थी, तो हड़प्पा के लोगों की जो सामाजिक पद्धति थी वो थी, मैं आप लोग को बताता हूँ, हड़प्पा के जो लोग थे उसकी सामाजिक पद्धति उचित सामंतवादी थी। ए नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। सिंधु का नखलिस्तान बाग हड़प्पा सभ्यता के किस पुरास्थल को कहा गया है? तो सिंधु का नखलिस्तान बाग जो है हड़प्पा सभ्यता के मोहनजोदारो को कहा गया है। बी नंबर ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था? तो हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का जो आकार था वो था आप लोग को त्रिभुजाकार। तो सूची एक दिया गया है, सूची दो को मिलाना है। तो हड़प्पा सबसे पहली बात आती है, तो हमको यहाँ पे अभी मिलाना है, तो हम मिला लेंगे कि कैसे किसको मिलाना है। तो हड़प्पा होगा तो वो रावी नदी से है जुड़ा हुआ, मोहनजोदारो जो है वो आप लोग को सिंधु से जुड़ा हुआ है, लोथल भोगवा से जुड़ा हुआ है और कालीबंगा घग्गर से जुड़ा हुआ है, जो कि ये नंबर में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत के साक्ष्य कहाँ से कहाँ से मिले हैं? तो हड़प्पा सभ्यता के अंदर जो हल से जोते गए खेत के साक्ष्य हैं वो कालीबंगा से मिले हैं। सैंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? सैंधव सभ्यता की जो ईंटों का अलंकरण मिला है वो कालीबंगा से ही मिला है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मोहनजोदारो कहाँ स्थित है? तो मोहनजोदारो जो है वो आप लोग को मैं बताता हूँ, मोहनजोदारो सिंध में स्थित है, सिंध पाकिस्तान में। सिंध सभ्यता में बृहत स्नानघर पाया गया है, तो सिंध सभ्यता में जो बृहत स्नानघर पाया गया है वो मोहनजोदारो में पाया गया है। सिंधु सभ्यता की मुद्रा में किस देवता का रामतुल्य चित्रांकन मिलता है? सिंधु सभ्यता के देवता आदि शिव की देवता जो होती है, शिव भगवान की जो है देवता का चित्र जो है चित्रांकन मिलता है। निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पाकालीन स्थल गुजरात में था? तो हड़प्पाकालीन स्थल जो है लोथल जो था वो गुजरात में था। मोहनजोदारो को किस एक अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो मोहनजोदारो को जो है वो मैं आप लोगों को मृतकों के टीला के नाम से भी जाना जाता है। हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम था, तो हड़प्पा सभ्यता का जो प्रचलित नाम था वो सिंधु घाटी की सभ्यता था। सैंधव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मोहर और निम्नलिखित में से किस पशु का सर्वाधिक उत्खनन उत्कीर्णन हुआ है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा बैल। किसका? तो बैल होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है, तो सिंधु घाटी जो सभ्यता जानी जाती है अपने नगर नियोजन के लिए जानी जाती है। सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? तो उसका होगा लोथल। लोथल जो है वो भारत में स्थित है। भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर था, तो भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर जो था वो हड़प्पा था। भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं, तो भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य जो है वो हड़प्पा संस्कृति में मिलते हैं। सिंधु सभ्यता के बारे में कौन सा कथन असत्य है? तो सिंधु सभ्यता के बारे में कौन सा कथन असत्य है? लोग लोहे से परिचित थे, यह कथन जो है असत्य है। बाद बाकी जो तीनों कथन दिया हो वो सत्य है। सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है। सिंधु सभ्यता की उत्तरी सीमा, सिंधु सभ्यता की जो उत्तरी सीमा थी वो मैडा जम्मू थी, यह क्या थी हम लोग को अभी इसमें क्या करना है, मिलाना है। तो सबसे पहले बात माडा जम्मू थी सिंधु घाटी की सभ्यता की उत्तरी सीमा, और सिंधु घाटी की दक्षिणी सीमा जो है दैमाबाद महाराष्ट्र थी। सिंधु घाटी की जो है आ, आ, सिंधु घाटी की पूर्वी सीमा आलम आलमगीपुर उत्तर प्रदेश थी और सिंधु घाटी की पश्चिमी सीमा जो है सो तो गोंड्रा बलूचिस्तान थी। तो A one B two C three D four होगा। माडा किस नदी के किनारे स्थित है? तो माडा जो है वो आप लोग को मैं बताता हूँ चेनाब नदी के किनारे स्थित है। माडा किस नदी के किनारे स्थित है? चेनाब नदी के किनारे स्थित है। हड़प्पाकालीन स्थल रोपड़ पंजाब किस नदी के किनारे स्थित है? तो सतलज नदी के किनारे स्थित है। किसके सतलज नदी के किनारे स्थित है। हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंध प्रणाली का पता चलता है। तो हड़प्पा में जो एक उन्नत जल पर, जल प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है वो पता चलता है, मैं आप लोग को बता देता हूँ, धौलीवाड़ा में। कहाँ पता चलता है? धौलीवाड़ा में पता चलता है। हड़प्पा के मिट्टी में के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ था? तो हड़प्पा के मिट्टी पर बने जो है मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का प्रयोग उपयोग हुआ था? तो लाल रंग का उपयोग हुआ था। सिंधु सभ्यता निम्नलिखित में से किस युग में पड़ता है? तो सिंधु सभ्यता जो है वो आप लोग को मैं बताता हूँ, सिंधु सभ्यता जो है वो आप लोग को प्रो हिस्टोरिक, सिंधु सभ्यता जो है वो आप लोग को पड़ता है, सिंधु सभ्यता निम्नलिखित में से किस युग में पड़ता है? सिंधु सभ्यता जो पड़ता है वो आप लोग को आध ऐतिहासिक काल में पड़ता है, प्रोटो हिस्टोरिकल पीरियड में पड़ता है। तो डी नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। सिंधु सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल में घरों के घरों में कुएं के अवशेष मिले हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा मोहनजोदारो, मोहनजोदारो में मिले हैं। सिंधु सभ्यता के सिंधु सभ्यता को खोज निकालने जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है, नाम नाम जुड़ा है तो किन किन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है सिंधु सभ्यता के खोज में? तो सिंधु सभ्यता के खोज में दयाराम सहनी और राखल दास बनर्जी दो का नाम जुड़ा है जो भारतीय थे। रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी वह कहाँ पे है? तो रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी वो सौराष्ट्र में है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। हड़प्पा और मोहनजोदारो की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे। हड़प्पा एवं मोहनजोदारो की पुरातात्विक खुदाई के जो प्रभारी थे वह सर जॉन मार्शल थे। कौन थे? सर जॉन मार्शल थे। निम्नलिखित में से किस पशु की आकृति जो मोहर पर मिली है जिससे ज्ञात होता है कि सिंधु घाटी एवं मेसोपोटामिया की सभ्यताओं के मध्य व्यापारिक संबंध थे? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा, मैं आप लोग को बताता हूँ, वो हो जाएगा बैल। बैल का जो है वो जो है अति प्राप्त हुआ जिससे जो है पता चलता है कि वो व्यापारिक संबंध थे। सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे, सिंधु घाटी के लोग जो विश्वास करते थे वो करते थे, मैं आप लोग को बताता हूँ, मातृ शक्ति पर विश्वास करते थे। किस पर विश्वास करते थे? मातृ शक्ति पर विश्वास करते थे। निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु स्थल समुद्र तट पर स्थित नहीं था? तो समुद्र तट पर जो स्थित नहीं था वो था कोटद, कोटदीजी जो था वो समुद्र तल पर तट पर स्थित नहीं था। निम्नलिखित में से कौन सा मोहनजोदारो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है? तो मोहनजोदारो की सबसे बड़ी इमारत जो है विशाल अन्नागर या उसको हम लोग क्या बोलते हैं, धान्य कोठार जो है मानी जाती है, स्नानघर जो होता है।
हड़प्पा का, हड़प्पा कालीन, सॉरी, अना, अन्नान घर है तो अनाज घर होगा या धान कोठार। हड़प्पाकालीन लोगों के नगरों में घरों के विन्यास के लिए कौन सी पद्धति अपनाई थी? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा, मैं आप लोग को बताता हूँ, गिड पद्धति अपनाई गई थी। कौन सी पद्धति? गिड पद्धति अपनाई गई थी। यहाँ पे सूची एक दिया गया है, सूची दो दिया गया है और सबको सम्मिलित करना है। तो लोथल, लोथल क्या होगा? तो लोथल होगा आप लोग को गौदीवाड़ा। पुरातत्व अवशेष लोथल का कहाँ पे है? तो गौदीवाड़ा में है। तो यहाँ एक, एक का जो है बी हो जाएगा कि लोथल का जो पुरा पुरातत्वीय स्पेस है वो कहाँ है? गौदीवाड़ा में है। और फिर आप लोग का कालीबंगन का जो हो जाएगा, कालीबंगन का हो जाएगा जुता हुआ खेत, आ, काल, कालीबंगन का जो हो जाएगा जुता हुआ खेत। और आप लोग का धौली, धौलवीर का हो जाएगा, आप लोग को धौलवीर में मिला हुआ था, धौलवीर में क्या मिला हुआ था? हड़प्पा लिपि के बड़े आकार के दस चिन्ह मिले हुए थे। और बनवाली में पकी मिट्टी की काली बनी हुई जो है हल की प्रकृति मिली हुई थी। तो यहाँ पे किसका एका जो है आप लोग को एका टू हो जाता है, तो एका टू ऑप्शन जो हम लोग के बी नंबर में है, बी नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है। निम्नलिखित पशुओं में से किस का, किस एक का हड़प्पा सभ्यता में पाई मोहरों और टेराकोटा कलाकृतियों में निरूपण अंकन नहीं हुआ था? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा शेर का। शेर का जो है नहीं था, हाथी, गेंडा और बाघ का था। मैंने आप लोग को पढ़ाया भी, बताया भी। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। हड़प्पा वासी किस धातु से परिचित नहीं थे? तो हड़प्पा वासी लोहा से जो थे वो परिचित नहीं थे। निम्नलिखित में से किस हड़प्पाकालीन स्थल से युगल सावधान के का साक्ष्य मिला है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा, मैं आप लोग को बताता हूँ, लोथल से जो है युगल साक्ष्य का जो है साक्ष्य, युगल सावधान, सावधान का साक्ष्य मिला है, समाधान का। कपास का उत्पादन सर्वप्रथम सिंधु क्षेत्र में हुआ, जिसे ग्रीक या यूनान के लोग किस नाम से पुकारते थे? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हम लोग को सिंडन के नाम से पुकारते थे। हड़प्पा के काल, हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ था, प्राप्त हुआ है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा वो होगा दैमाबाद। कहाँ? दैमाबाद से प्राप्त हुआ है। हड़प्पावासी किन किन धातुओं का आयात करते थे? तो उत्तर यहाँ पे कूट में हम लोग को देना है चांदी, टीन, सोना। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, हड़प्पावासी जो थे वो आप लोग को मैं बताता हूँ, हड़प्पावासी जो थे वो चांदी, टीन, सोना तीनों का जो है क्या करते थे, आयात करते थे। हड़प्पावासी लाजबर्द लाजवर्त भवन सामग्री, भवन निर्माण की सामग्री कहाँ आयात करते थे? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा, मैं आप लोग को बताता हूँ, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा आप लोग को हिंदू कुश क्षेत्र के बंद बंद खंसा से करते थे।
अफगानिस्तान स्थित सिंधु सभ्यता के स्थल है। अफगानिस्तान स्थित सिंधु सभ्यता के जो स्थल है वो मुंडीगक और सुदगोई दोनों में है, ए और बी दोनों में होगा। कौन कौन से नगर सिंधु सभ्यता के बंदरगाह नगर थे? तो सिंधु सभ्यता के जो बंदरगाह नगर थे वो था, मैं आप लोग को बताता हूँ, सिंधु सभ्यता के जो बंदरगाह नगर थे यहाँ पे लोथल एवं सुतकोंडर दिया हुआ, अलादीन एवं बालाकोट दिया है, कुंतासी दिया, इनमें से कोई, इनमें से कोई नहीं होगा। सिंधु सभ्यता के बंदरगाह नगर जो थे वो कौन था? तो इनमें से कोई नहीं होगा। मोहनजोदाड़ो से प्राप्त प्राप्त पशुपति शिव आदि शिव मोहर में आ, किन किन जानवरों का अंकन हुआ है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा तो व्याघ्र एवं हाथी, गेंडा एवं ऐसा हिरन, सभी का सभी का इन सभी का जो है हुआ है। मैंने आपको पढ़ाया भी था कि हड़प्पाकालीन स्थल में नृत्य मृदा वाली स्त्री की कांस्य की मूर्ति मिली है। आप लोग पढ़े हैं, आप लोग बताइए किसमें मिली है? मोहनजोदाड़ो से हमें प्राप्त हुई है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी क्वेश्चन करते हैं। किस हड़प्पाकालीन स्थल से पुजारी की प्रस्तुत मूर्ति प्राप्त हुई? तो किससे प्राप्त हुई? तो हड़प्पा से जो है प्राप्त हुई पुजारी की जो है मूर्ति। किस सिंधुकालीन स्थल से एक ईट एक ईट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजे का निशान मिला है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो होगा चोंदरों से मिला है। कहाँ से मिला है? चोंदरों से मिला है। किस हड़प्पाकालीन स्थल से प्राप्त जार पर चोंच में मछली दबाए हुए चिड़िया एवं पेड़ के नीचे खड़ी लोमड़ी का चित्रांकन मिलता है, जो पंचतंत्र के लोमड़ी की कहानी सदृश है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा लोथल का। कहाँ? लोथल का। स्वतंत्र तो भारत में सबसे अधिक संख्या में हड़प्पा हड़प्पा युगीन स्थलों की खोज किस प्रांत में हुई? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा गुजरात का। निम्नलिखित में से कौन सी फसल हड़प्पाकालीन सभ्यता के खाद्यान्न में नहीं था? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा चावल का। चावल का जो है खाद्यान्न हड़प्पाकालीन के खाद्यान्न में नहीं था। हड़प्पा तथा मोहनजोदाड़ो अब विलुप्त हो गए हैं, वे उत्खनन के दौरान प्रकट हुए थे। तो इसमें क्या है, ए और आर दोनों सही है, आर ए दोनों का सही है, तो ए और आर दोनों सही है, आर ए का सही ब्याज स्पष्टीकरण नहीं है, ए सही है किंतु आर गलत है, ए सही है किंतु आर ए गलत है किंतु आर सही है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा, आप लोग को मैं बताता हूँ, ए और आर दोनों सही है किंतु आर ए का सही उत्खनन स्पष्टीकरण नहीं करता है, क्योंकि ये कह रहा है कि वे उत्खनन के दौरान प्रकट हुए थे, और ये जो कह रहा है ये कह रहा है ए और आर ये वे उत्खनन के दौरान प्रकट हुए थे, हड़प्पा था मोहनजोदाड़ो अब विलुप्त हो गए हैं। तो ये दोनों जो है कोई भी दोनों एक दूसरे का जो है सही मेल नहीं है। सिंधु घाटी की सभ्यता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सिंधु घाटी की सभ्यता के संदर्भ में जो है निम्नलिखित कथनों पर विचार करने कह रहा है, यह प्रमुखतः लौकिक सभ्यता थी, उसमें धार्मिक तत्व यद्यपि उपस्थित था और वर्चस्वाली नहीं था। उस काल में भारत के कपास में वस्त्र बनाए जाते थे। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा, मैं आप लोग को बताता हूँ, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा एक और दो दोनों दोनों सही है। सूची एक को सूची दो से हम लोग को सम्मिलित करना है, यहाँ पे सूची दिया गया है, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है। तो माडा, माडा जम्मू, माडा जो हो जाएगा वो आप लोग को हो जाएगा जम्मू कश्मीर। माडा किससे हो जाएगा? जम्मू कश्मीर से हो जाएगा। और दैमाबाद हो जाएगा आप लोग को महाराष्ट्र से, कालीबंगा हो जाएगा आप लोग को मैं बताता हूँ राजस्थान से, और फिर राखीगढ़ी जो हो जाएगा वो हो जाएगा आप लोग को हरियाणा से। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। हड़प्पाकालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति हुई? तो हड़प्पाकालीन स्थलों में जो है लोहे की धातु की प्राप्ति जो है अभी तक हड़प्पाकालीन नहीं हुई है, लोहे की धातु को जो प्राप्ति अभी तक नहीं हुई है। किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए हैं? तो सिंधु घाटी सभ्यता में जो है वो आप लोग को शेर के अवशेष जो है प्राप्त नहीं हुए, घोड़ा, हाथी, बाघ ये सब का प्राप्त हुआ है। चौहंदरों के उत्खनन का निर्देश किया था, चौहंदरों के उत्खनन का जो निर्देश किया था वो किया था जे एच मैके ने किया था। किसने किया था? जे एच मैके ने। सिंधु घाटी सभ्यता के लिए मेसोपोटामिया रिकॉर्दान में निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा आप लोग को मेलुआ। किसका प्रयोग किया गया है? मेलुआ का प्रयोग किया गया है। सिंधु सभ्यता निम्नलिखित में से किस युग में पड़ता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आदि ऐतिहासिक काल, जो कि हम लोग के डी नंबर में है। तो डी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा प्रोटो हिस्टोरिकल पीरियड। तो आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आप लोग हमको बताइए कि आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा। आप लोग को यदि ये वीडियो अच्छा लगता है, आप लोग यदि इस तरीका से और पढ़ना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए, मैं हो सकता हूँ आप लोग के लिए नेक्स्ट पार्ट भी बनाने की कोशिश करूँ। और थोड़ा सा कॉपीराइट इशू भी है तो उसको भी थोड़ा ध्यान में रखना होगा। आप लोग को जो एक चैप्टर में पढ़ा के बता दिया हूँ, आप लोग घर पे खुद भी पढ़ सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।